ने नीती निर्माण, policy implementation, policy formulation, नीती कार्यानवन में महिलाओं की सशक्त भागिदारी का हमेशा प्रबल समर्थन किया है और उनका ये जो प्रबल समर्थन है वो केवल बातों तक सीमित नहीं है ये बात उनकी नीतियों में, उनके कामों में, उनकी योजनाओं में देखी जा सकती है केवल सांकेतिक समर्थन जैसे अन्य दल या अन्य और्गनाइजेशन में हम देखते हैं वैसा नहीं है महिलाओं को पूरा अधिकार है, अपनी बात समाजवादी पार्टी में कहने की और हमारी बात सुनी जाती है महिलाओं शिक्षित हों, समर्थ हों, आर्थिक रूप से स्वावलंबी हों, समाज में गैर बराबरी दूर हो यह उनके विचारों और योजनाओं में हमेशा स्पष्ट दिखा है डॉक्टर अंबेटकर ने कहा है, हम सब जानते हैं कि किसी भी समाज का विकास इस बात से आका जा सकता है कि उसमें महिलाओं का कितना विकास हुआ, महिलाओं की कितनी भागिदारी हुई और आज वर्तमान परिस्टिती में फिर हमें ये सोचने की जरूरत है आज देश में हम ऐसी परिस्टितियों से जूज रहे हैं जहां सत्ता में बैठे हुए लोग, सत्ता का प्रयोग करते हुए लोग बार-बार सम्विधान द्वारा प्रदत हमारे अधिकारों को खत्म करने का पुर्जोर प्रयास कर रहे हैं चाहे वो पीछे से हो, चाहे आगे से हो ये इन क्रे प्रकारेंड सम्विधान को बदलने का सम्विधान को तोड़ने मरोडने की पुर्जोर कोशिश हो रही है वो सम्विधान जिसे हम लोगों ने हम भारत के लोगों ने स्वता अंग्यकृत किया अधिनियमित किया और आत्मर्पित किया स्विकार किया हम रोज पढ़ते हैं अगवारों में पढ़ते हैं टेलेविजन में पढ़ते हैं टेलेविजन में हम लोगों को डिबेट पे बुलाया जाता है कि दलितों महिलाओं पिछडों अलप संक्यकों पर अथ्याचार और उस्पीडन की कहानी ऐसी घटनाए असंख गिनने में भी कोई सीमा नहीं है रोज सामने आती है और कही ने कहीं तो लगता है कि ये समवेदन ही सरकार इसका या तो परोक्ष समर्थन है या फिर कोई चुपपी है कि कारवाई और इनकी चुपपी या बोलना सब कुछ सुविधा के अनुसार होता है निश्पक्ष तरीके से नहीं होता ये कारण हमें समझना पड़ेगा ये कारण हमें बताना पड़ेगा क्योंकि महिलाओं की भागीदारी केवल सांकेतिक न रह जाए जैसी भागीदारी समाजवादी पार्टी जैसी भागीदारी लोहिया जैसी भागीदारी प्रोफेसर साब आदरनी अख्रेश अदरुजी चाहते हैं वैसी भागीदारी देश में महिलाओं की हो